दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम को विश्व की सबसे बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच में खेले जा रहे टेस्ट मुकाबले में एक बार फिर से भारतीय टीम द्वारा शानदार प्रदर्शन देखने को मिला है। पहले दिन की शुरुआत में जहां भारतीय टीम ने बल्लेबाजी में पहले दिन अपने नाम किया, वहीं तीसरे दिन भारतीय टीम के गेंदबाजों ने शानदार वापसी करते हुए तीसरा दिन भारतीय टीम के नाम कर दिया। लेकिन दोस्तों, भारतीय टीम के लिए यह मुकाबला जीतना आसान नहीं है। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं चौथे दिन का क्या हाल हो सकता है और हमें किस तरह देखने को मिल सकता है भारतीय टीम का प्रदर्शन। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारतीय टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब हो सकेगी या फिर नहीं, इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच में खेले जा रहे कानपुर टेस्ट मैच में भारतीय टीम का दबदबा एक बार फिर से बढ़ गया, जहां भारतीय टीम ने अपनी शानदार गेंदबाजी की बदौलत न्यूजीलैंड की टीम को बुरी तरह से पछाड़ कर रख दिया। एक तरफ जहां भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड के सामने शानदार तीन सौ पैंतालीस रनों का पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा कर दिया, वहीं न्यूजीलैंड के ओपनर ने शानदार शुरुआत करते हुए शतक की साझेदारी निभाने के बाद टीम को अच्छी शुरुआत दी। लेकिन तीसरे दिन के खेल में भारतीय गेंदबाजों द्वारा की गई शानदार गेंदबाजी के आगे न्यूजीलैंड की टीम पूरी तरह से धराशायी हो गई और उनका कोई भी बल्लेबाज अपनी टीम को बढ़त दिलाने में कामयाब ना हो सका और न्यूजीलैंड की पूरी टीम ताश के पत्तों की तरह बिखरती हुई नजर आई। दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट का तीसरा दिन पूरी तरह से टीम इंडिया के नाम रहा और स्पिनर axar patel के नेतृत्व में टीम इंडिया ने न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों से दूसरे दिन का हिस्सा पूरा कर लिया और कीवी टीम को सिर्फ दो सौ छियानवे रनों पर समेट दिया। इसके बाद अपनी दूसरी पारी में भारत ने तीसरे दिन का खेल खत्म होने तक चौदह रन बना लिए, लेकिन पहली पारी में ओपनर के तौर पर शानदार अर्धशतकीय पारी खेलने वाले शुभमन गिल का विकेट भी गंवा दिया। इस तरह से टीम इंडिया ने तिरसठ रनों की शानदार बढ़त हासिल कर ली। भारतीय गेंदबाजों का जादू तीसरे दिन कुछ इस तरह से चला कि न्यूजीलैंड की ओर से बेहतरीन बल्लेबाजी करने वाले ओपनर will young और टॉम लैथम अपने अपने शतक पूरे नहीं कर सके और उन दोनों के अलावा न्यूजीलैंड की पूरी पारी में कोई भी बल्लेबाज टिक कर नहीं खेल सका, जिसके चलते भारत की ओर से एक बार फिर से axar patel ने पारी में पांच विकेट लिए, जबकि ravichandranashwin को भी तीन विकेट मिले। हालांकि ग्रीन पार्क स्टेडियम की पिच में दूसरे दिन भारतीय गेंदबाजों के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ और यंग और लैथम की जोड़ी ने एक सौ उनतीस रनों की साझेदारी की थी, लेकिन तीसरे दिन भारत ने वापसी की और दिन का खेल खत्म होने से ठीक पहले न्यूजीलैंड की पारी को दो सौ छियानवे रनों पर रोककर बढ़त हासिल कर ली। हालांकि न्यूजीलैंड की गेंदबाजी से अलग टीम इंडिया ने अपने स्पिनरों के दम पर सफलताएं हासिल की और न्यूजीलैंड की पारी में सिर्फ एक विकेट तेज गेंदबाजी पर गिरा, लेकिन ये विकेट सबसे बड़ा था कीवी कप्तान केन विलियमसन का, जिन्होंने जिन्हें उमेश यादव ने एक बेहतरीन इन स्विंग पर आउट किया। दोस्तों, तीसरे दिन का खेल खत्म होने के बाद तो ये साबित हो गया कि भारतीय टीम इस मुकाबले में इतनी आसानी से हार मानने वालों में से नहीं है और वो पूरी तरीके से न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों को पीछे करके ये टेस्ट मुकाबले को जीत कर ही मानेगी। लेकिन जिस तरह का प्रदर्शन न्यूजीलैंड के गेंदबाज लगातार करते आ रहे हैं, उसे देखकर तो लगता है कि भारतीय टीम की जीत इतनी आसान नहीं होने वाली है। इसलिए चौथे दिन के खेल में जब भारतीय बल्लेबाज मयंक अग्रवाल और कप्तान चेतेश्वर पुजारा बल्लेबाजी करने के लिए उतरेंगे तो उनके लिए बल्लेबाजी करना इतना आसान नहीं होगा। लेकिन पहले सत्र के शुरुआत में पिच की नमी होने के कारण कीवी गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करने में विफल रहेंगे। इसके चलते भारतीय टीम के दोनों बल्लेबाज पहले सत्र में मिलकर आसानी से सौ रन जोड़ देंगे और टीम का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर 114 रन तक आसानी से पहुंच जाएगा और भारतीय टीम एक रन की बढ़त बना लेगी। लेकिन दूसरे सत्र की शुरुआत होते ही न्यूजीलैंड के गेंदबाज एक शानदार फॉर्म में वापसी करते हुए नजर आएंगे और इस दौरान भारतीय टीम अपना दूसरा विकेट उप कप्तान चेतेश्वर पुजारा के रूप में गंवा देगी। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कप्तान अजिंक्य रहाणे अपनी जगह पहली पारी में शतक लगाने वाले श्रेयस अय्यर को भेजेंगे, जो एक बार फिर से कीवी गेंदबाजों की नाक में दम करते हुए शानदार पारी खेलते हुए नजर आएंगे और उनकी इस पारी की बदौलत भारतीय टीम दो विकेट के नुकसान पर दूसरा सत्र खत्म होने तक आसानी से 230 रन के स्कोर पर पहुंच जाएगी। और इसी बीच भारतीय टीम के शानदार बल्लेबाज मयंक अग्रवाल अपना शतक पूरा कर लेंगे और वहीं श्रेयस अय्यर भी शानदार तरीके से अपना अर्धशतक पूरा कर लेंगे, जिसके बाद न्यूजीलैंड के गेंदबाज एक बार फिर से अपनी टीम को वापसी कराने के लिए खतरनाक रूप से गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे और शतकीय पारी खेल चुके मयंक अग्रवाल को आउट करके पवेलियन भेजने में कामयाब रहेंगे। हालांकि इसके बाद खुद कप्तान अजिंक्य रहाणे मैदान पर उतरकर पारी को संभालते हुए नजर आएंगे और भारतीय टीम चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक तीन विकेट खोकर 340 रन तक का स्कोर खड़ा करने में कामयाब हो जाएगी, जो न्यूजीलैंड की टीम के लिए बहुत बड़ा लक्ष्य साबित होगा। दोस्तों, अगर भारतीय टीम शानदार तरीके से प्रदर्शन करते हुए चौथे दिन का खेल खेलती है तो न्यूजीलैंड की टीम के लिए यह मुकाबला जीतना बिल्कुल नामुमकिन हो जाएगा और भारतीय टीम इस मुकाबले को जीत कर सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना लेगी। लेकिन आप सभी को क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम के बल्लेबाज न्यूजीलैंड की टीम के सामने टिकने में कामयाब हो पाएंगे या फिर नहीं? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।